तो आज आपके लिए लेकर आँ हम एक बड़ी माइदे की अन्बॉक्सिंग और एक प्रॉडक्स का रिव्यू इस सिर्फ प्रॉडक्स का नाम है कीवी बर्ड जैसे मैं को दिखा सकता हूं यहां पर दे सकते हैं एक बड़ी कारामद डिवाइस अगर आपके पास सांसिंग ल प्लस जो आपके अगर आप इस साइट पर देखें यहां पर यहां पर चार्जर आप चार्ज करने के लिए यूज करेंगे अभी मैं आपको इसको यूज करके दिखाता हूं आप अपने मंबाइल फॉन के साथ कैसे कीबोर्ड माउस प्लस जो आपको मैं टोडल देल में इ नोट 20 अल्ट्रा के साथ अटेच और फिर उसके बाद में फॉन को मैं यूज करेंगे अज़ा कम्प्यूटर तो सबसे पहले जो उनसा हमने यहां पर जहां पर हैश्टी माई है वहां उस पोर्ट के साथ को कनेक्ट कर देना है उसके बाद हमें जूद पढ़ेगी एक चार को यह देखिए कि मैं इस फोन को कनेक्ट कर रहा हूं जैसे मैं इसको कनेक्ट करता हूं इसके साथ और मैं इसको अनलॉक करता हूं ठीक है आप देख रहे हैं कि मेरा फोन जो उनसा है वो इस हमनेटर के साथ कनेक्ट हो रहा है और जैसे यह देखिए अब मेरा पुरा फोन जों से हो बीजिवल हो गया यहां पर मेरे फोन के पर आपको प्लब काम करेगी ठीक है वर आप ीजलिक्ट से गलरी गूगल फायईली इसे आप चेक कर सकते हैं अभा इसके साथ कीबडर मॉउस पिर टाश दीखातetti So guys keyboard and mouse attach के लिए मुझे एक extension की जोद पड़ेगी यह देखें मैंने यह USB port है और यह extension है हमारे USB ports के लिए इसके अंदर जो उनसा है मैं अपने mouse और keyboard को So guys जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने अभी सोगत अपना mouse और keyboard इसके साथ टेच कर लिया है देखिए कि मेरे mouse की movement के साथ कि मेरा mouse है उसकी movement के साथ आप देखें कि मेरा cursor पिलकुल 100% work कर रहा है और जैसे ही मैं अपने keyboard को operate करना चाहता हूँ यहाप मैं कोई भी बटन प्रेस करता हूँ देखिए कि keyboard भी बिलकुल work कर रहा है तो basically आप इसके साथ आप अपनी USB को भी अटेच कर सकते हैं इसके साथ आप जो इनसे order device भी कर सकते हैं जो की USB Type होँ और आप जो इनसे अपने mobile को as a computer य्यूज कर सकते हैं आप ईमेल सेंड कर सकते हैं एजिली जो आपका दिल करें आप इसके पर कर सकते हैं एप भी यूज़ कर सकते हैं क्लॉक यूज़ कर सकते हैं हर एक चीज ऐसा कंप्यूटर आप इसे यूज़ कर सकते हैं तो मुझे अमीद है कि आपको इस वीडियो यूज़ रही होगी आपको इस वीडियो देखने का